एक गांव में हीरा नाम का एक आदमी रहता था। वह काफ़ी अमीर था और उसे अपनी अमीरी पर काफ़ी घमंड भी था। एक दिन वो अपने एक रिश्तेदार के घर जाता है और वहाँ पे एक बड़ा सा होम थिएटर देखता है। होम थिएटर देखने के बाद उसके मन में ख्याल आता है कि इसका होम थिएटर कितना बड़ा है और मेरे पास टीवी के नाम पे सिर्फ एक डिब्बा। वो अगले ही दिन जाकर एक बड़ा सा होम थिएटर खरीद लेता है। एक दिन वो अपनी कार में सैर करने के लिए बाहर निकलता है। तभी उसकी नज़र एक बड़ी सी चमचमाती हुई कार पर पड़ती है और वो सोचता है, इसकी कार कितनी बड़ी है और मेरी कितनी छोटी। अगले ही दिन जाकर वो एक नई सी कार खरीद लेता है। दोस्तों का डिज़ाइनर कपड़ों का कलेक्शन देखकर खुद के लिए भी एक बड़ा सा कलेक्शन बना लेता है। ऐसा करते करते उसने बहुत सारा सामान जमा कर लिया था। इसमें से तो बहुत सारा उसके किसी काम का भी नहीं था। इतनी सारी दौलत होके भी उसका मन अशांत रहता था। उसको ये महसूस हुआ कि इतनी सारी दौलत होकर भी वो खुश क्यों नहीं है। वो सोचता है कि मेरा मन इतना बेचैन क्यों है। जब एक चीज़ मिल जाती थी उसके बाद वो दूसरी चीज़ खरीदने के पीछे लग जाता था। एक चीज़ खरीदने के बाद दूसरी चीज़, दूसरी के बाद तीसरी चीज़, इसकी कोई सीमा नहीं थी। और जब तक उसे वो चीज़ नहीं मिलती थी वो दुखी रहता था। इसलिए वो निश्चय करता है कि उसके पास जो भी चीज़ रहेगी वो उसी में खुश रहेगा।